Urjit universal academy में आप सभी का स्वागत है। Welcome to Urjit universal academy. चलिए सर फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज एक और अमेरिकन राइटर Arthur Miller के बारे में। Arthur Miller, जैसा कि आप जानते हैं, Arthur Miller का वो शख्सियत हैं जो कि अमेरिका में एक लंबे समय से एक अपना परमानेंट फिगर या कह सकते हैं प्रोमिनेंट फिगर जो इन लिटरेचर में था, वो बहुत ही लंबे समय के लिए था। और यह सिर्फ लिटरेचर में नहीं थे, बल्कि जब इनको फेमस मिका, सीनेटर मिकार्थी ने एंटी कम्युनिज्म शुरू किए थे तो कम्युनिस्ट के बारे में इनको नाम बताने के लिए कहा गया, पर इन, इससे उन्होंने इनकार कर दिया। Arthur Miller, जैसा कि आप जानते हैं, Arthur Miller का जन्म हार्लेम में सेवनटीन अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टीन में हुआ था और इनके माता-पिता जो थे दोनों कहाँ के थे? पोलिश के थे। Miller, Arthur Miller जो थे, फाद-, इनके फादर जो थे बहुत ही सक्सेसफुल हुए किसमें? वीमेन गारमेंट में। वीमेन गारमेंट का काम शुरू किए, बहुत ही सफल रहे और बहुत ही इनका जो परिवार था हेल्दी, इंजॉयड, वेल्दी, बहुत ही अच्छे से रह रहा था, सुंदर ढंग से आनंद से रह रहे थे। अब वेल स्ट्रीट क्रैश नाइनटीन ट्वेंटी नाइन। मगर फ्रेंड एक और बात है कि अमेरिका में नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में जो एक्सचेंज था उसमें बहुत बड़ा कोलैप्स हुआ और इसी को आपका नाइनटीन ट्वेंटी नाइन नाम दिया जाता है। फाइनेंस Arthur Miller के फादर को बहुत बड़ा नुकसान हुआ, क्योंकि Arthur Miller के फादर ने बहुत बड़ा इन्वेस्ट की, इन्वेस्टमेंट किया था और इसके कारण उनको सबकी इसमें सब कुछ उन्होंने खो दिया। बाद में वो ब्रुकलिन में शिफ्ट हो गए। जहाँ तक इनके एजुकेशन का ताल्लुक है, Miller ने न्यूयॉर्क के एक हाई स्कूल में नाइनटीन थर्टी थ्री में ग्रेजुएशन उन्होंने किया। जैसा कि आप जानते हैं कि Miller के पास यूनिवर्सिटी में जाने के लिए फीस के लिए पैसा नहीं था और उस समय जब यूनिवर्सिटी में उन्होंने जाने के लिए कहा तो उनको यूनिवर्सिटी ने दो कारण से इनको रिफ्यूज कर दिया, क्योंकि इनके पास यूनिवर्सिटी के में देने के लिए पैसे नहीं थे। इस कारण इन्होंने, इन्होंने छोटी मोटी दो नौकरियां की, कई छोटी छोटी नौकरियां, एक दो नहीं कई नौकरियां की और इसके अलावा इन्होंने एंकरिंग का काम, रेडियो में भी काम किया, बहुत जगह काम किया।
मिशन एडमिशन में जब एडमिशन लिया तो उन्होंने जर्नलिज्म को मेजर सब्जेक्ट बनाया और स्टडी के दौरान वहाँ के एक स्टूडेंट पेपर मिशिगन डेली के एडिटर बन गए और यूनिवर्सिटी में रहते हुए अपना प्ले नो विलियम लिखा और इन्हें नो विलियम के लिए भी आर्थर अवार्ड दिया गया। जब इन्हें अवार्ड दिया गया तो उनका इंटरेस्ट बढ़ा और जर्नलिज्म के मेजर सब्जेक्ट को छोड़कर इन्होंने इंग्लिश मेजर सब्जेक्ट को चुना और लिटरेचर को उन्होंने बहुत डीपली पढ़ा। तो 1938 में इन्होंने इंग्लिश में बैचलर डिग्री हासिल की। <coughs> इसके बाद इन्होंने फेडरल थिएटर में राइटिंग को चुन लिया, जिसे बाद में कम्युनिस्ट के कारण, थ्रस्ट के कारण बंद किया दिया था। और 1944 ने Miller में, Miller का न्यू करियर शुरू, करियर शुरुआत होता है। The man who had all the luck को प्रेसिडेंट जब इन्होंने अवार्ड जीता, नेशनल अवार्ड जीता, तो ऑल माई सन 1947 में इसको थिएटर में <coughs> प्ले किया गया, जिसके ऑल माई सन जो था, ये एक जो ड्रामा था, इसको 1947 में तो अवार्ड दिया गया। और हॉलीवुड हॉलीवुड के ब्लैक लिस्ट होने के कारण एलिया ने बहुत सारी कम्युनिस्टों के नाम इनको दे दिए। इस बात से Arthur Miller, एलिया और Arthur Miller के ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हो गए। लगभग ये दस साल एक दूसरे से नहीं मिले। इसके कारण Arthur Miller सैलम चला गया और वहाँ रिसर्च किया। विच क्राफ्ट रिसर्च पर रिसर्च करने के बाद वह इस स्टूडेंट पे जो सिमिलरिटी पाई गई और क्या पाया गया कि उसमें जो करंट क्रूसी क्रूसिबल को तो शुरू शुरू में अनसक्सेसफुल प्ले समझा गया, मगर आज वो सबसे ज़्यादा Arthur Miller का परफॉर्म करने वाला सबसे बड़ा प्ले है। और इस प्ले के कारण Arthur Miller को as a communist American community ने देखना शुरू कर दिया।
और Arthur Miller को आगे चल के पासपोर्ट देने से अमेरिका सरकार ने इनकार कर दिया। और 1958 में आर्थर ने मार्लिन मोनरो से शादी कर दिया, कर लिया। जब हियरिंग हुई, मार्लिन भी उनके साथ थी और मार्लिन Miller ने अपने तमाम पॉलिटिकल एक्टिविटी को बताई, लेकिन कमेटी ने उन, उनसे उनके साथियों के नाम भी पूछे और तब Miller ने उनको इस, इसके लिए इनकार कर दिया। इसके, इस इनकार की वजह से जज ने 1957 में कांग्रेस की तौहीन के जुर्म में 30 दिन की कैद और 500 डॉलर के जुर्माने की सज़ा दी। इसके अलावा उसको ब्लैक लिस्ट करने के लिए भी कहा गया और पासपोर्ट भी जब्त कर दिया गया। और ना, लेकिन 1957 में कोर्ट ने की अपील को सुना। इसके अलावा इनके क्रेडिट में और बहुत कुछ है। 1965 में Arthur Miller को फर्स्ट प्रेसिडेंट पीईएन का बनाया गया। Playwright editor novelist PEN का आपका फुल फॉर्म है। और अमेरिका प्रेसिडेंट ने इनको पोजीशन दिया और बाद में लिटरेरी ग्रुप में इसे कहा जाने लगा the conscience of the world writing community. इस कम्युनिटी का मतलब था लिटरेचर को प्रमोट करना। तो स्टूडेंट Arthur Miller को 1965 में जैसे कि हमने बताया पेन का प्रेसिडेंट बनाया गया। फ्रेंड्स, Arthur Miller का डेथ हार्ट फेलियर के वजह से 10 फरवरी 2005 को हुई। इनके स्टेज प्ले में है, जैसा कि देख रहे हैं, no villain they too arise honours of dawn, the man who had all the luck, all my son, death of the salesman, the crucible, a view from the bridge, a memory of two Monday after the fall, incident of the week, the price The Creation, the World and Other Business of from the Paradise, the Arkship, Selling the American Clock, Playing for Time, Elegy for the for a Lady, Some Kind of Love Story, the Ride on Mister Morgan, the Last Thing, Broken Glass, Mister Peters, Connection, Recorrection, Blue, Finishing the Picture. ये Arthur Miller के थे। और स्क्रीन प्ले में जैसे कि देखते हैं उससे कुछ फेमस थे, the Hook 1947, All My Son 1948, Let Make Love 1960 and assorted fiction कुछ थे। फोकस एक ये नॉवल था 1945 में लिखा गया। The Mischief, the short story October 1957, I don't need you memoir story 1967, Homely Girl Alive.